Hello everyone, welcome to our channel पढ़ाकू लोग जब हर बच्चा पढ़ेगा तभी तो देश आगे बढ़ेगा इसी थौट के साथ आज इस वीडियो में हम जानने जा रहे हैं एक ऐसी concept के बारे में जो है तो बहुत simple लेकिन लोगों को बहुत complicated लगती है तो जिन लोगों को ये complicated लगती है अगर आप इस वीडियो को end तक देखेंगे तो you'll get to know it कि कितनी simple concept थी है आज हम बात करने जा रहे हैं हवाला के बारे में एक ऐसा word जो newspaper में usually हमें देखने को मिलता है एक ऐसा word जो किसी भी economy के लिए अच्छा नहीं consider किया जाता है एक ऐसा word जो इंडिया को भी काफी हद तक परिशान कर चुका है आएए बात करते हैं क्या है ये हवाला हम एक example लेंगे जिसमें हम बात करेंगे एक इंसान राच के बारे में और उसकी family के बारे में तो इस example को ध्यान से सुनिएगा एक इंसान था Mr. Raj ये काम कर रहा था USA में बहुत पार ऐसा होता है हमारे बहुत सारे Indians USA या बहार की countries में काम कर रहे होते हैं मतलब हर family से almost you can see एक इंसान जो बाहर के किसी देश में जाके पैसे कमाने का काम कर रहा है तो Mr. Raj भी कुछ ऐसे ही थे इंडिया में पैदा हुए फामिली इनकी इंडिया में है लेकिन ये खुद काम करने के लिए कहां चले गए USA चले गए अब USA में जब ये काम कर रहे थे तो इनको बहुत बार bribes offer की गई इनको बहुत बार black money की कुछ transactions offer की गई और ये भी अपने आपको resist नहीं कर पाए और इन्होंने भी वो transactions को ले लिया अजन उन्होंने भी bribes ले ली उन्होंने भी black money में कहीं न कहीं अपना कदम डाल दिया अब ऐसे में जब आप black money कमाते हैं तो आप किसी भी government के सामने उस black money को show नहीं कर सकते obviously ये तो बहुत जानी मानी बात है black money आप ऐसे आम लोगों को नहीं दिखा सकते तो क्या हुआ? Mr. Raj ने सोचा कि मैं इंडिया में अपनी family को ना पैसे भीज चाओ लेकिन Mr. Raj को ये बात बहुत अच्छी से पता थी कि वो जो पैसा भीजना चा रहे हैं ये ब्राइब का पैसा है जिसको ये bank account transfer से नहीं भीज सकते अब आप bank से कोई transaction करेंगे वो तो records में आ जाएगी ना उसको तो आप छुपा नहीं पाएंगे बड़ी आपका black money है जिसको आप दिखा नहीं सकते तो ऐसे में Mr. Raj बहुत दुविधा में पढ़ गए कि मैं अपनी family को कैसे पैसे भेजू उस time पे उनका एक बहुती clever, smart और illegal activities का माहिर दोस उनके सामने आया और उन्होंने बोला मैं तुम्हें एक इनसान से मलाता हूँ Mr. X से Mr. X basically एक हवाला operator थे ठीक है एक हवाला operator थे या इनको agent भी बोला जा सकता है So Mr. X से मलवाने की बात करें इनके friend ने इन्होंने बोला वो क्या मेरी help करेंगे तो इनके friend ने बोला कि जो पैसे आप bank account transfer से अपनी family को नहीं भेज़ पा रहे हैं ये इनसान आपकी help करेगा ये पैसा transfer करने के लिए और Mr. Raj एकदम से अचानक से बहुत ज़ादा खुश हो गए He was like really? ऐसा कैसे? तो इन्होंने बोला आप एक बार उनसे मिल लीजिए वो आपको बताएंगे कैसे तो Mr. Raj बहुत खुश हो के 500 dollars लेके अपने साथ कहां चले गए Mr. X के पास चले गए तो Mr. Raj is going to Mr. X आप जब ये X के पास पहुचे और इन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे ब्राइब का पैसा है जो मैं देना चाता हूँ अपनी फैमिली को भिजवाना चाता हूँ अपनी फैमिली के पास जो कि इंडिया में रह रही है तो आप मुझे बिताई आप मेरी किस तरह से मदद करेंगे Mr. X ने बोला बस इतना ही कोई प्राबम नहीं है हो जाएगा पर इन्होंने पूछा कैसे हो जाएगा तो Mr. X ने बोला एक हवाला ओपरेटर इंडिया में भी बैठा हुआ है जो की मेरा फ्रेंड है जिसका नाम है Mr. Y तो इंडिया में एक और हवाला ओपरेटर बैठा हुआ है Mr. Y के नाम से इन्होंने बोला आपको जितने पैसे अपनी फैमिली को पहुच आने आप मुझे दीजिए और आपकी फैमिली के पास उतने पैसे पहुच जाएंगे इन्होंने बोला वा, that's very nice फिर इन्होंने बोला आप मेरी फैमिली को पहुच आने की कैसे आप तो कभी उनसे मिले नहीं हुए न and that too Y तो मुझसे भी नहीं मिला हुआ वो कैसे मेरी family को पैचानेगा तो Mr. X ने क्या Mr. Raj ने क्या किया Mr. Raj ने एक password दिया Mr. X को अब यही same password Mr. X ने Y को intimate किया और Mr. Raj ने अपनी family को intimate किया यह जो password है ना जो Mr. Raj ने दिया यह इन्हों ने अपनी family को intimate किया कि बस आपको उस इंसान के पास जाना है उन्हें यह password बताना है और you'll get the amount बिल्कुल कुछ ऐसा ही हुआ Mr. X ने Mr. Y को phone लगाया कि भया देखो 500 dollars अपन को क्या करने है इसकी family को देखिया Mr. Y ने बोला हो जाएगा क्योंकि obviously यह भी भाई चारे वाले family है ना X और Y के आपस में connected है दोनों ही हवाला operators है कभी X को Y की जरौत पड़ेगी कभी Y को X की जरौत पड़ेगी तो same concept यहाँ पे हुआ कि Y ने बोला हो जाएगा Mr. X ने passport बताया Mr. Y को की यह तुम्हें पूछना है उनसे वो यह answer देंगे तो आपको उनहीं कोई पैसे देने है इसी तरह से राज की family गई Y के पास उनको वो password बताया और 500 dollars अपने घर ले आई तो इस तरह से पूरी transaction complete हो गई बिना bank की help से तो यहाँ पे आप bribe की money, black money कैसी भी ऐसी पैसे जो illegal activities से कमाया हुआ है वो आपने transfer कर दिया एक दूसरे country में दूसरे लोगों को बिना bank की help लिए इसे कहते हैं हवाला मतलब जब आपके पास कुछ ऐसा पैसा होता है जो आप banks को नहीं दिखा सकते जो आप government के सामने disclose नहीं कर सकते हैं उसे आप transfer करते हैं इस activity के थुरू ये usually इस्तिमाल होता है terrorism में जब terrorist लोगों को पैसा इधर से उधर करना होता है बो इस time पे इसको इस्तिमाल करते हैं black money की कोई भी transaction हो money laundering हो इन सब में हवाला का बहुत major role रहता है तो हवाला एक ऐसी चीज़ है जो इंडिया में काफी time से पाई जाती है बहुत समय हो गया है हमें ये चीज़े notice करते करते और आज भी कहीं न कहीं इसकी जड़े बहुत ज़ादा मजबूत है बहुत पर governments ने initiatives नहीं हैं कि कैसे हवाला को हम रोक सकते हैं लेकिन कभी भी कोई government 100% तक successful नहीं हो पए क्योंकि इसकी जड़े बहुत अंदर तक Indian economy में पहुची हुई है और you never know कौन सा इंसान कौन सा हवाला वाला केस कर रहा है मतलब आपको पहचान में ही नहीं आएगी क्योंकि ये सारी items क्या होती है सारी चीज़े क्या होती है छुपके होती है तो ऐसे में हम पूरी तरह से उसे खदेर नहीं सके अभी तक but I hope future में ऐसा हो जाए future में government कोई ऐसा initiative लाए जिससे इस चीज़ पर बिल्कुल band लग जाए बिल्कुल रोक लग जाए दो अभी भी इस चीज़ पर ये चीज़ band ही है but still अभी भी बहुत सारे efforts ऐसे लगाने बाकी है जो इस चीज़ को completely vanish कर देगी हमारी economy से तो हवाला दो एक बहुत simple concept है लेकिन legal concept नहीं है it's an illegal concept और गलत बात है क्योंकि आप अगर bank की health नहीं ले रहे तो पैसा कही ना कहीं गलत activity से आया हुआ है और गलत activity से आया हुआ पैसा अगर आप इधर उधर कर रहे हैं तो आप एक गलत काम ही कर रहे हैं I hope आपको हवाला का मतलब अच्छे से समझ में आ गया होगा और अगर कोई भी doubt है तो आप comment section में हमें लिखके बता सकते हैं कोई problem नहीं है उसमें और हम जल्दी से जल्दी उन comments का reply करने की कोशिश करेंगे With that अगर आपको हमसे connection maintain करना है तो आप हमें Gmail की through connect कर सकते हैं आप हमें WhatsApp कर सकते हैं आप हमें Telegram भी कर सकते हैं I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो like का button दबा दीजे और चानल को subscribe कर लीजे बहुत सारा stuff ऐसे knowledgeable हमारे पास है आपके लिए Thank you so much for watching this video